बीजेपी ने दिल्ली की पाँच लोकसभा सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। दक्षिणी दिल्ली से इस बार लोकसभा चुनाव में उतरेंगे बीजेपी से रामवीर सिंह बिधूड़ी जी। दक्षिणी दिल्ली से जो प्रत्याशी हैं Ramvir Bidhuri हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। बिधूड़ी साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई, आपको टिकट मिल गया, लेकिन किस किन आपके हिसाब से वो कौन सी वजहें रही जिनकी वजह से आपको टिकट मिला और कौन से मुद्दे आप जनता के बीच में लेकर जाएंगे?
आपकी बधाई के लिए धन्यवाद। पार्टी का जो पार्लियामेंट्री बोर्ड है, यह निर्णय उनके द्वारा किया जाता है। अब इसके बारे में तो हमारा पार्लियामेंट का बोर्ड ही बता सकता है, लेकिन मैं अपनी ओर से और साउथ दिल्ली के सभी मतदाताओं की ओर से देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री जेपी नड्डा जी और भारत के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय श्री अमित शाह जी और शीर्ष नेतृत्व के प्रति बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे साउथ दिल्ली लोकसभा सीट से भाजपा का उम्मीदवार बनाया है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कह सकता हूं कि इस बार दिल्ली में भाजपा के सभी के साथ के साथ उम्मीदवार लोकसभा के लिए भारी अंतर से जीतेंगे। और मेरा ये मानना है, जो फीडबैक मुझे मिल रहा है, कि 70% से ज़्यादा वोट इस बार भारतीय जनता पार्टी के सातों उम्मीदवारों को मिलने जा रहा है। मुझे तो जो लोगों का मैंने रिस्पांस देखा, मुझे लगता है कि कई सीटों पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की जमानत जब्त करा देंगे। इस तरह का जुनून है, लोगों ने मन बना लिया है कि बस मोदी जी के उम्मीदवारों को भारी मतों से चुनाव जिताकर पार्लियामेंट में भेज।
वजह क्या है? अगर आप जाएंगे जनता के बीच में प्रचार करने जाएंगे, कैंपेन करने जाएंगे, जब कैंपेन ट्रेल शुरू होगा तो फिर आप कौन से मुद्दे होंगे जो लेकर के आप अपनी दक्षिणी जो सीट, सीट है वहां पर जाएंगे आप?
देखिए, जहाँ तक केंद्र सरकार की जो अनेक योजनाएं हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। मैं आपके चैनल के माध्यम से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के नेताओं को जानकारी देना चाहता हूं कि पिछले 10 सालों में देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में दिल्ली को कर्तव्य पथ भी मिला है। जहां कभी इंग्लैंड के राजा की प्रतिमा लगती थी, आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लग रही है। देश को नई पार्लियामेंट भी मिली है, पुलिस को नया हेडक्वार्टर भी मिला है। और हमारे फौजियों और जो हमारे फौजी अफसर हैं, उनकी ये इच्छा थी कि India गेट के पास नेशनल वार मेमोरियल बनाया जाए, तो मोदी जी के द्वारा नेशनल वार मेमोरियल बनाया गया है, पुलिस वार मेमोरियल बनाया गया है। और लोगों की ये शिकायत होती थी कि अलग-अलग प्रदेशों के हजारों ट्रक्स दिल्ली में आते हैं, दिल्ली को प्रदूषित करते हैं। तो मोदी जी के मार्गदर्शन में, उनके नेतृत्व में दिल्ली के चारों तरफ पेरिफेरल रोड बनी है, उन ट्रक्स की एंट्री बंद हो गई है। आपको ये जानकर खुशी होगी, दुनिया का सबसे बड़ा इको पार्क बदरपुर विधानसभा क्षेत्र में एनटीपीसी की आठ सौ पचासी एकड़ जमीन पर बनाया जा रहा है। सेकंड लार्जेस्ट अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में है। मोदी जी के ही मार्गदर्शन में जो हाईवेज का जो जाल बिछाया गया है, अनेक फ्लाईओवर बनाए गए हैं। आज हम 40 मिनट में मेरठ पहुंच जाते हैं, दो घंटे में देहरादून, चंडीगढ़, जयपुर पहुंच जाते हैं। आज मुंबई के लिए जो हाईवे बन रहा है दस घंटे में पहुंच जाएंगे।
लेकिन बिधूड़ी जी, आपको नहीं लगता ये सारी जो आप खूबियां बता रहे हैं, केंद्र सरकार की बता रहे हैं, मोदी सरकार की बता रहे हैं पिछले दस सालों में, लेकिन ये खूबियां लेकर के तो कोई और भी जा सकता था ना। आपकी जगह रमेश बिधूड़ी थे, दस पिछले तीन बार से वो लोकसभा जीत करके आ रहे हैं, वो भी लेकर के जा सकते थे, लेकिन पार्टी ने चूंकि आपको जिम्मेदारी दी है, इस बार आपको टिकट दिया है, तो उसकी क्या वजह रही?
ये तो पार्टी का जो हमारा सेंट्रल, जो हमारी लीडरशिप है वही बता सकती है, मुझे इसकी जानकारी नहीं। मुझे उन्होंने आदेश दिया कि आपको दक्षिण दिल्ली से भाजपा का उम्मीदवार बनाया गया है, आप लोगों से संपर्क करें और अच्छे से चुनाव लड़ें।
सम, समकालीन नेता है रमेश बिधूड़ी, उनका टिकट काट करके आपको टिकट दिया गया। आपकी बातचीत हुई उनसे? आपके पड़ोसी भी हैं, मात्र चालीस पचास साठ मीटर की, की दूरी का अंतर है आपके घर।
नहीं नहीं, आज ही सुबह सुबह उनसे मेरी भेंट हुई है। वो मेरे रिश्ते में चाचा हैं, उम्र में मेरे से छोटे हैं, हम एक परिवार से हैं, मिलकर काम करेंगे। जब वो लोकसभा का चुनाव लड़ते थे तब भी हम मिलकर चुनाव लड़ते थे, अब मैं लड़ रहा हूँ तो तब भी मिलकर चुनाव लड़ेंगे। और जब चुनाव के नतीजे आएंगे मैं आपको मिठाई खिलाऊंगा। मुझे तो ऐसा लग रहा है जो मैं लोगों में कमाल का जो जोश और उत्साह देख रहा हूँ कि शायद आम आदमी पार्टी कांग्रेस का जो कहिए कि दोनों का गठजोड़ हुआ है, उनका एक ही वहाँ से आम आदमी पार्टी का उम्मीदवार है, कहीं जमानत जब्त ना हो जाए, ऐसा माहौल अभी
आप जब गए थे बिधूड़ी रमेश बिधूड़ी से मिलने के लिए, तो उनकी तरफ से क्या रिएक्शन था? क्या कोई कंपटीशन भी देखने को मिल रहा है? क्योंकि टिकट आखिरकार उनका ही कटा है, मिला आपको है, लेकिन क्या क्या बातचीत हुई आप
नहीं। मुझे चाय पिलाई, मिठाई खिलाई और कहा कि ये चुनाव आप नहीं मैं लड़ूंगा।
कैंपेन में उनकी भी मौजूदगी रहेगी? आप
क्यों नहीं रहेगी, क्यों नहीं रहेगी। हमारे वो तीन बार के हमारे एमएलए हैं, दो बार वो सांसद रहे हैं और लंबे समय से वो पार्टी के प्रति बहुत समर्पण भाव से काम करते रहे हैं। तो जब भी वो चुनाव लड़ते थे तो मैं भी उनके साथ पूरी ताकत के साथ मैं उनके साथ काम करता था।
तो दावत दिया, इनविटेशन दिया है आपने अपने कैंपेन के लिए?
नहीं, यहाँ यहाँ इनविटेशन देने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। उन्होंने मुझे फ़ोन स्वयं किया, क्यों नहीं।
बधाई दी।
अरे अब मेरे, मैंने आपको बताया ना कि हमारे बिल्कुल पारिवारिक संबंध है, तो इसमें आप कुछ दूसरा कोई मतलब ना निकालें। हाँ, हम लोग मिलकर चुनाव पहले भी लड़ते रहे और आगे भी लड़ेंगे और अच्छे मतों से।
मतलब किसी तरीके की कोई निगेटिविटी नहीं है कि एक का टिकट काट करके दूसरे को टिकट मिला तो आ जाती है, कंपटीशन आ जाता है, निगेटिविटी आ जाती है।
ये देखिए, ये पार्टी, ये हर राजनीतिक दल में ऐसा चलता रहता है, कभी किसी को अवसर दिया जाता है, कभी किसी को अवसर दिया जाता है। आज यदि मुद्दे पार्लियामेंट का चुनाव लड़ाया जा रहा है तो हो सकता है कल उनको कोई दूसरी।
इतने करीबी हैं आप लोग, तो आप लोगों को नहीं लगता कि जो दानिश अली वाला जिस तरीके का बयान हुआ, क्या यही वजह रही उनका टिकट काटने की?
नहीं, मुझे नहीं मालूम है क्या वजह रही, वो तो आप हमारी पार्टी की जो सेंट्रल लीडरशिप है वही बता सकते हैं। मुझे इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं है। मुझे तो चुनाव लड़ने के लिए कहा है, मैं मोदी जी का झंडा उठाकर लोगों के बीच में जा रहा हूं और लोगों का भरपूर समर्थन और प्यार मिल रहा, कमाल का लोगों में उत्साह और जोश मोदी जी के प्रति दिखाई दे रहा है।
क्या स्ट्रेटजी क्या है, कितने आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर के, क्योंकि कार्यकर्ताओं की अच्छी खासी भीड़ जो है वो देखने को मिल रही है, आ रहे हैं आपसे मिलने के लिए, स्ट्रेटजी क्या अपनाएंगे?
देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, एक तरफा चुनाव इस बार होने जा रहा है। 2019 में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को दिल्ली में छप्पन परसेंट से लेकर साठ परसेंट वोट मिला और इस बार किसी भी सीट पर सत्तर परसेंट से कम वोट नहीं मिलेगा। इस बार ये जाति, धर्म, मजहब सब जितने भी ये बंधन हैं सब टूट जाएंगे और लोग चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, बौद्ध हो, सब लोग मोदी जी की नीतियों से, उनके कार्यक्रमों से, देश की उनके नेतृत्व में जो शानदार तरीके से प्रगति हुई है और जो जन कल्याणकारी योजनाएं उन्होंने पूरे देश भर में जो शुरू की हैं उसका सभी को बगैर किसी भेदभाव के लाभ मिला है। तो लोग सब उनको अपने नेता के रूप में देख रहे हैं और इसीलिए मुझे लगता है कि दिल्ली तो हम साथ के साथ सीटें जीतेंगे ही और देश भर में चार सौ से ज़्यादा सीटें मोदी जी को और उनके सहयोगी दलों को मिलने वाली है।
ठीक है, शुक्रिया बात करने के लिए। तो देखिए ये हैं दक्षिणी दिल्ली से लोकसभा प्रत्याशी बीजेपी के रामवीर सिंह बिधूड़ी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि पूरी तरीके से आश्वस्त हैं, लेकिन जिनका जिन जो अभी मौजूदा सांसद है दक्षिणी दिल्ली से रमेश बिधूड़ी, जिनका टिकट काट करके रामवीर बिधूड़ी को दिया गया है, इनका आ, कहना है कि आज ही सुबह इनसे मुलाकात हुई है, दोनों के बीच में अच्छी ट्यूनिंग है, पड़ोसी हैं, रिश्ते में लगते हैं और आ, जो है वो रमेश बिधूड़ी की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज भी आया है रामवीर सिंह बिधूड़ी को जीत के लिए। कैमरा पर्सन हेमंत सूद के साथ अहमद बिलाल, ABP news, दिल्ली।